मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ। प्रभु ने एक बार फिर हम प्रत्येक को इकट्ठा होने का एक मौका दिया। आइए हम प्रार्थना कर कर शुरू करते हैं। हमारे स्वर्गीय पिता प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद देते हैं। पिता, आपका वचन जब हम सीखने के लिए जा रहे हैं प्रभु, नम्रता से आपके चरणों में आता है। अपने वचन को आप हमें खोल कर दें, समझने के लिए आप सहायता करें। आइए कि सब बातों को हम आपके हाथ में सौंपते हैं। सारा आदर महिमा केवल हम आपको देते हैं। प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं, आमीन। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ। प्रभु ने हमें बीते समयों में समस्या से संबंधित परमेश्वर का वचन हमें क्या जवाब देता है, हमें किस प्रकार एक एक परिस्थितियों का सामना करना है, हम उसी उन्हीं सीरीज़ में हम लोग देखते हुए आ रहे थे। और आज हम लोग अध्ययन करेंगे कि मैं किस प्रकार अकेलेपन का सामना करूं। आज अगर आप देखेंगे तो अकेलापन की जो भावना है, अगर मेरा मानना है जो कोई इस अनुभव से जाता है वो बहुत ही समझ सकता है कितना भयानक होता है, कितना पीड़ादायक होता है अकेलेपन की भावना, है ना। कितनी बार अकेलापन जब आता है तो एक भावना अंदर से आती है कि कोई आपसे प्यार नहीं करता, या किसी को आपकी चिंता नहीं है, किसी को आपकी फ़िक्र नहीं है कि आप ज़िंदा हैं, मर गए, कोई पूछने वाला नहीं है, है ना। यहाँ तक कि आप, आप एक ऐसा अनुभव करते हैं कि आपको ज़रूरी नहीं कि आप बिल्कुल अकेले हैं इसलिए आप अकेलापन महसूस कर रहे हैं। इसकी बात ऐसी है कि आप भीड़ में होकर भी, आप बहुत सारे लोगों के संग रहकर भी आप अपने जीवन में अकेलापन महसूस कर सकते हैं। इसे बहुत ज़रूरी है हम इस बात को समझें और इस समस्या का जवाब परमेश्वर का वचन क्या देता है वो हम लोग अध्ययन करेंगे। तो यहाँ पर जब देखते हैं हम लोग, अकेलापन इसलिए नहीं आ रहा कि कोई है नहीं। अकेलापन बड़ी भीड़ में भी लोगों के संग रहने पर भी एक कारण क्या है, लोगों के साथ मेरा रिश्ता कैसा है। हो सकता है मैं बहुत सारे लोगों के संग रहता हूँ, लेकिन किसी के साथ भी मेरा करीब कोई रिश्ता ही नहीं है, कोई मेरा किसी के साथ मेरी दोस्ती नहीं है, मैं किसी से बात नहीं करता, मैं किसी से मिलता जुलता नहीं, मैं किसी के साथ अपनी भावनाओं को, अपनी बातों को शेयर नहीं करता, बांटता नहीं। तो आप भीड़ में होकर भी, सबके संग होकर भी आप अकेलापन महसूस करेंगे, है ना। और अकेलापन बहुत ही, बहुत ही पीड़ादायक भावनाओं में से एक है, सबसे भयानक मैं बोलूँगा। तो कई बार लोग सोचते हैं कि अगर मेरे पास बहुत पैसा आ जाएगा, मैं बहुत धनवान बन जाऊँगा, बहुत अमीर बन जाऊँगा, तो शायद मैं अकेलेपन से निजात पा लूँगा। ऐसा नहीं है। कितनी बार आप जानते हैं लोग अकेलापन दूर करने के लिए अपनी भावनाओं में को नियंत्रण में लाने के लिए बहुत खर्चे पे खर्चा करते रहते हैं। ये सोचकर कि शायद वो चीज़, शायद ये चीज़, शायद इन चीज़ों को लेकर मैं अपने जीवन का अकेलापन दूर कर सकता हूँ। आप अगर न्यूज़ देखेंगे, न्यूज़पेपर पढ़ेंगे, आपको साफ नज़र आएगा दुनिया में कितने अरबपति, करोड़पति हैं। पैसे की कमी नहीं है, अमीर हैं, लेकिन फिर भी अपने जीवन में अकेलापन महसूस करते हैं। ये बहुत ही भयानक है। कई बार लोग सोचते हैं कि शायद अगर हम सुंदर दिखेंगे, ज़्यादा लोग हमें देखेंगे, तो शायद अकेलापन ख़त्म हो जाएगा। आप सेलिब्रिटीज़ को देख सकते हैं, बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ बहुत सुंदर हैं, बहुत कुछ करते हैं, लेकिन फिर भी अपने जीवन में उनके पर्सनल लाइफ को अगर आप नज़र देखेंगे, वो अपने जीवन में अकेलापन का अनुभव करते हैं। कई बार बाहर तो नहीं बोल पाते हैं कितने लोग, लेकिन अंदर ही अंदर अकेलापन उनको खा रहा होता है और ये बहुत ही पीड़ादायक होता है, बहुत ही पीड़ादायक। यहाँ पर इसलिए हम लोग जब देखते हैं तो आज कितनी बार ऐसा होता है कि लोग शादी भी इसी चक्कर में कर लेते हैं कि अपने जीवन से अकेलापन को दूर करें। लेकिन शादी करने के बाद भी जब अकेलापन नहीं जाता तो तलाक हो जाता है, क्योंकि जिस उद्देश्य से शादी करी थी वो उद्देश्य उनका पूरा नहीं हुआ। तो इसलिए ये जब हम, मैं आपको कई सारी बातें मैं आपके सामने इसलिए रख रहा हूँ, कई उदाहरण, ताकि आप और मैं समझ सकें, हम एक-एक, कि अकेलापन कोई छोटी-मोटी बीमारी नहीं है, छोटी-मोटी चीज़ समस्या नहीं है, एक बहुत ही खतरनाक है जो और भी कई प्रकार की मुसीबतों में एक व्यक्ति को डाल देता है। इसलिए हम एक एक को समझना बहुत ज़रूरी है कि अकेलापन क्या है, कैसे है, है ना। और सबसे विचित्र बात, सबसे बड़ी बात यह है कि हर एक व्यक्ति, हर एक व्यक्ति अपने जीवन में कभी ना कभी अकेलापन का सामना ज़रूर करता है। और अकेलापन ऐसा नहीं है कि कोई विशेष लोगों के जीवन में, सबके जीवन में जब आता है, लेकिन अलग-अलग कारणों से आता है। और अलग-अलग कारणों से जब अकेलापन आता है तो उसका इलाज भी अलग-अलग कारणों से ही होगा, जो परमेश्वर का वचन हमें देता है। कितनी बार अकेलापन हमारे खुद के कारण आता है और कितनी बार अकेलापन हम एक ऐसी परिस्थिति में फंस जाते हैं जहां पर हम अकेले पड़ गए।
जहाँ पर जो हमारे बस में नहीं था, उस परिस्थिति में पौलुस भी, प्रेरित पौलुस भी उस अनुभव से गए जब वो रोम में बंदीगृह में है, जेल में है। तो वो अनुभव से वो जब जा रहे हैं तो अपने मरते वक्त अपनी अंतिम चिट्ठी तिमुथियुस को लिखते हुए, अपने प्रिय तिमुथियुस को लिखते हुए वो अपना उस भावना को प्रकट कर रहे हैं। तो आ-, हम उस बात को हम लोग परमेश्वर के वचन से दूसरा तिमुथियुस चौथा अध्याय में हम लोग देखेंगे कि प-, ये अकेलेपन के विषय में पौलुस क्या अनुभव कर रहा था और किस प्रकार उसने उसका सामना किया। तो आज हम लोग चार बातें देखेंगे कि किस, किन किन बातों से अकेलापन की, अ, अकेलापन एक व्यक्ति अनुभव करता है। सबसे पहला आता है जीवन में आने वाला परिवर्तन, जीवन में आने वाला बदलाव या ट्रांजिशन को हम बोलेंगे। तो इसमें अगर हम आप बोले एक व्यक्ति के उम्र के साथ-साथ जो परिवर्तन आते हैं, वो परिवर्तन के समय वो व्यक्ति अपने जीवन में अकेलापन अनुभव करता है। उदाहरण के लिए एक छोटा बच्चा जो इस दुनिया में आता है, जन्म लेता है, वो भी अपने जीवन में अकेलापन महसूस करता है। और वो अकेलापन कैसे जाता है? जब वो रोता है। जब तक माता-पिता का ध्यान बच्चों के, बच्चे के पास नहीं जाएगा, उसको खिलाएँगे नहीं, उसको चु-, उसको, अ, प्यार नहीं करेंगे, वो रोता रहेगा। क्यों? एक अकेलापन अंदर महसूस है जन्मते साथ। फिर उसके बाद आगे हम कई, मैं आपके सामने आप, अ, बच पीछे मुड़कर अगर बचपन का समय देखेंगे, पहली बार जब स्कूल जा रहे थे, अंदर एक अकेलापन था, एक अकेलापन का अनुभव उस समय में भी था। उसके बाद जब आप काम के स्थान पे भी जाते हैं, अकेलापन है। पुराने काम को छोड़कर नए काम के पीछे जब जाते हैं, वहाँ पे भी अकेलापन महसूस होता है, है ना। फिर उसके बाद जब काम छोड़कर घर बैठ जाते हैं रिटायरमेंट लेकर, तब भी अकेलापन महसूस होता है। तो यहाँ तक कि जब आप मौत, अपने प्रियजन की जब मृत्यु हो जाती है, उस समय में भी अकेलापन महसूस होता है। कहने का मतलब आप देखेंगे जब जब परिवर्तन जीवन में आ रहे हैं, जब जब जीवन में एक बदलाव, एक मोड़ आ रहा है, एक अकेलापन है और एक डर है। और यह अकेलापन जो डर के साथ बहुत खाता है, बहुत खाता है। आपको मालूम है, अगर आप न्यूज़ देखेंगे, इस अकेलेपन ने कितने की कितनों की जिंदगियाँ बर्बाद कर दी।
ये कोई छोटी बात नहीं है। बहुतों की जिंदगियाँ बर्बाद करना अकेलेपन के द्वारा आता है। इसलिए हम इस बात को उस गंभीरता के साथ देखें, समझें, क्योंकि जीवन का तो भाग है, चाहे हम कुछ भी कर लें, अकेलेपन से कोई बच नहीं सकता। हर एक को अपने जीवन में कभी ना कभी अकेलेपन का सामना करना ही पड़ता है। लेकिन अगर मैं परमेश्वर के वचन के द्वारा तैयार रहते हैं अगर हमें, तो उस परिस्थिति में हम लोग दिलेरी से उसका सामना कर पाएँगे, है ना। तो यहाँ पर जो हमने बदलाव में, हम पौलुस जिस बदलाव से होकर जा रहा था, अपने आखिरी बदलाव में, आपको मालूम है, क्योंकि अगर आप देखेंगे हॉस्पिटल में या घर में जब कोई मर रहा होता है, अंतिम क्षणों में होता है, कितनी बार ऐसा होता है, आपको मालूम है जो बुजुर्ग होते हैं, जो मर रहे होते हैं, सब अपने अपने काम में व्यस्त हो जाते हैं। सत्तर परसेंट लोग ध्यान ही नहीं देते हैं कि कोई मर रहा है, उसके साथ कोई बुजुर्ग है, हमें उसके साथ समय बिताना चाहिए। सब बोलते हैं नहीं, हम ये बीमार है या इसको तकलीफ़ है, हम हम अपना टाइम वेस्ट नहीं कर सकते। सब अपना अपना काम की ओर न चले जाते हैं। सबको वो व्यक्ति एक बोझ जैसा लगने लग जाता है। मैं एक सत्तर परसेंट लोगों की बात कर रहा हूँ, तीस परसेंट हैं जो ध्यान देते हैं, लेकिन सत्तर परसेंट कितने ऐसे हैं जो रिसर्च में पाया गया है कि एक व्यक्ति जो हॉस्पिटल में एडमिट है, आईसीयू में है या, या वार्ड में है, कितनी बार ऐसा होता है उसको अकेला छोड़ दिया जाता है और वो बिल्कुल बोलते हैं ना अकेलेपन का और भी भयानक रूप हो जाता है जब ऐसा होता है कि जब कोई मेरे साथ नहीं है, किसी सब अपने अपने काम में अपने अपनी दुनिया में व्यस्त हैं। जब तक मैं ठीक था, जब तक मैं दूसरों के काम आ रहा था, तब तो सब कोई मेरे पास था, लेकिन अब मैं एक ऐसे अनुभव में आ गया कि ऐसा लगता है किसी को मेरी ज़रूरत नहीं है, मैं बिल्कुल अकेला पड़ गया हूँ। और वो अकेलापन अंदर से बहुत, मैं आपको बोलता हूँ, बहुत बुरी तरह खाता है, बहुत बुरी तरह, जिसे मैं बता नहीं सकता। कितने लोग इस अकेलेपन के शिकार हुए और कितनों की ज़िंदगियाँ बर्बाद हुई। पौलुस जब अपने अकेलेपन के बारे में बात करता है तो जीवन का अंतिम क्षण है, दूसरा तीमुथियुस चार का छठा अध्याय में पढ़ना, चार चौथा अध्याय का छठवां वचन, क्योंकि अब मैं अर्घ के समान उंडेला जाता हूँ और मेरे कूच का समय आ पहुंचा है।
है ना। यहाँ पर बोलता है अब मैं अर्घ के समान उंडेला जाता हूँ, मेरे कूच का समय। पौलुस तीमुथियुस को बोलता है मेरा अब जाने का टाइम आ गया है तीमुथियुस, मेरे पास ज़्यादा समय नहीं है। रोम में नीरो सम, सम्राट के सामने खड़े होकर राजा कभी भी मुझे जान से मारने की आज्ञा दे सकता है, मेरे पास ज़्यादा समय नहीं है, तू बस जल्दी से आ जा, या तो मैं मारा जाऊंगा तलवार से या तो उम्र से, यानी मौत तो निश्चित है और मेरे पास इस समय ज़्यादा नहीं है, इसलिए हे तीमुथियुस तू जल्दी आ जा क्योंकि मुझे तुझसे मिलना है। उसका सातवां और आठवां भी पढ़े, मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका हूँ, मैंने अपनी दौड़ पूरी कर ली है, मैंने विश्वास की रखवाली की है, भविष्य में मेरे लिए धर्म का वो मुकुट रखा हुआ है जिसे प्रभु जो धर्मी और न्यायी है मुझे उस दिन देगा, और मुझे ही नहीं वरन उन सबको भी जो उसके प्रकट होने को प्रिय जानते हैं, है ना। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि जब पौलुस अपने अकेलेपन के समय में जेल में जब है, तीमुथियुस को साफ साफ बता रहा है जल्दी आ जा, मेरे जाने का समय आ गया, ज़्यादा टाइम नहीं है मेरे पास, मैंने अपना सेवा पूरा कर लिया, अब कुछ और नहीं रह गया। तो पहला हमने देखा जीवन का एक भाग, जब भी परिवर्तन होता है एक व्यक्ति अपने जीवन में अकेलापन महसूस करता है। नंबर दूसरा, अलग हो जाना, है ना। अलग हो जाने के बारे में जब हम बात करते हैं तो कितनी बार जब हम कहीं जाते हैं अपने प्रियजनों से अलग हो जाते हैं, अपने परिवार से, काम के च-, काम के वजह से या सेवकाई के वजह से, बहुत सारे कारणों से जब हम अपनों से अलग हो जाते हैं, वो भी एक जीवन में एक अकेलापन लेकर आता है, है ना। और आपको मालूम है जेल में भी जो सबसे भयानक पनिशमेंट होता है वो तब होता है जब एक कैदी को बाकी सारे कैदियों से अलग कर कर सबसे अकेले उसको बंद करके डाल दिया जाए, जहां वो किसी से बात ना कर सके। हम इंसान हैं और हमें चाहिए कि हम किसी से बात करें। जब कोई बात करने वाला नहीं होता, बिल्कुल अकेले, वो एक बहुत ही एक टॉर्चर जैसा अनुभव होता है और अकेलापन जैसा अनुभव होता है। इसलिए आप पौलुस के बारे में जब पढ़ते हैं तो दूसरा कुरिन्थी चौ-, अ, दूसरा तीमुथियुस चार का नौ, उसी के नौवीं आयत में जब हम पढ़ते हैं, पौलुस बोलता है मेरे पास शीघ्र आने का प्रयत्न कर, है ना। पौलुस को तीमुथियुस को बोलता है मेरे पास जल्दी आ। क्यों? मैं अकेला हूं, जाने का टाइम आ गया, जाने से पहले तुझसे, तुझे एक बार मिलना चाहता हूँ, तुझे मैं देखना चाहता हूँ, है ना। एक वो अनुभव कि तू जल्दी आ। और आप वचन में जब पढ़ेंगे कई जगह में, है ना, मैं इसका तेरहवीं आयत को भी पढ़ूं, जो बागा मैंने त्रोआस में करपुस के यहाँ छोड़ आया, जब तू आए उसे और पुस्तक के विशेष करके चरम पत्र को लेते आना, है ना। ते-, तेरहवीं आयत में भी बोलता है आना, नौवीं आयत में भी बोला है आ, जल्दी आ। अब उसके साथ इक्कीसवीं आयत को हम पढ़े, जाड़े से पहले चले आने का प्रयत्न कर, ठंड पड़ने से पहले आ जा। यानी बार बार पौलुस तीमुथियुस को जोर दे रहा है, तीमुथियुस जल्दी आ जा, जल्दी आ जा। क्यों? अलग अकेलापन सही नहीं है, है ना। यहाँ पर जब आप देखते हैं पौलुस जब, अ, नौवीं आयत के बाद में हम जब आगे देखते हैं, पौलुस अपने एक एक मित्रों को याद कर रहा, तीमुथियुस से अपने एक एक मित्रों के बारे में बात कर रहा। कारण क्या है? पौलुस कभी भी सेवकाई में अकेले नहीं गया, हमेशा कोई ना कोई था जिसके संग वो सेवकाई में जाता था, हमेशा लोगों के साथ मिलजुल कर रहने वाला व्यक्ति था। लेकिन अब इस हालत में जब देखें, एक तो उम्र हो गई, दूसरी ओर जेल में अकेले डाला हुआ है और साथ में कोई नहीं है। पौलुस बोलता है लूका को छोड़ अब मेरे पास कोई भी नहीं है। बाकी एक दूसरे देश में, रोम में है, रोम के जेल में है, बाकी सब इसके सारे मित्र दूसरे देशों में हैं। तो कहने का मतलब सबसे अलग है। तो चिट्ठी लिखते वक्त अपनी वेदना को, वो अलग होने की उस पीड़ा को पौलुस तीमुथियुस को बताता है। तो जिससे हमें क्या बात समझना चाहिए कि अकेलापन कितनी बार अलग होने से, अपने प्रियों से जब अलग होते हैं उस समय आता है। क्या आप और मैं ऐसे कोई लोगों के बारे में हमें याद आता है जिससे हमें बात करनी चाहिए और जिससे हम कई समय से बात नहीं कर रहे, है ना? ऐसा कोई व्यक्ति है जिसे हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए, क्योंकि कई बार बहुत देर हो जाती है। जो व्यक्ति चला जाता है ना तो एक दुख सा रह जाता है कि काश मैंने बात कर लिया होता, कितना अच्छा रहता, है ना। देर होने से पहले पौलुस तीमुथियुस को बोलता है, इससे पहले कि मैं चले जाऊँ तीमुथियुस तू जल्दी आ जा, देरी नहीं करना, मुझे तुझसे मिलना है, तुझसे बात करनी है।
है ना? तो हमने दो यहाँ पर देखा, पहला जीवन में आने वाला परिवर्तन, दूसरा अलग, जब हम अपने प्रियों से अलग हो जाते हैं तो जो वो पीड़ा होती है। तीसरा आता है विरोध, जब अकेलापन लेकर आता है। यहाँ पे इसका चौदहवीं आयत को हम पढ़ते हैं, सिकंदर ठटेरे ने मुझसे बहुत बुराइयाँ की हैं, प्रभु उसके कामों के अनुसार बदला देगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हमें पूरा डिटेल में नहीं मालूम कि यहाँ पर क्या घटना घटी है, लेकिन इतना ज़रूर है कि पौलुस ने इसके द्वारा बहुत बुराइयाँ झेली हैं, बहुत दुख झेला है, बहुत इसने बदनामी की है। पौलुस के पीठ पीछे बहुत कुछ इसने गड़बड़ियाँ करी हैं, है ना। तो ये सब बातों के कारण जब विरोध भी, जब दूसरा विरोध कर रहा है तब भी एक अकेलापन, एक अनुभव आता है जो बहुत पीड़ादायक होता है। एक जाने का समय आ गया, उसका अकेलापन अलग है। दूसरा अपने प्रियों से बिछड़ गए, है ना, उसका अकेलापन का पीड़ा अलग है। तीसरा ऊपर से विरोध भी आ रहे हैं, पीठ पीछे बहुत मेहनत पर पानी फेरा जा रहा है, बहुत कुछ बोला जा रहा है, है ना। आपको मालूम है जब कितनी बार ऐसा होता है जब आप कोई बात सही मंशा से बोलते हैं और लोग उसे गलत मतलब निकाल लेते हैं, उसका अर्थ ही लोग बदल लेते हैं, उसको गलत समझने लग जाते हैं। कितनी बार जब आपको गलत समझा जाता है, आप, आपका, आपकी बदनामी की जाती है, आपके बारे में तरह-तरह की बातें बोली जाती हैं। आप दूसरों के साथ कितना भी अच्छे, अच्छा करने पर भी आपके बारे में टिप्पणियाँ जब होती हैं तो वो एक पीड़ा देती है जो और अकेलेपन की ओर लेकर जाता है। और मालूम है उसमें परीक्षा क्या आती है कि मैं किसी से बात ना करूँ, चार दीवारी के अंदर मैं चुपचाप बैठ जाऊँ, अपनी दुनिया में रहूँ, बाकी किसी से कोई मतलब ना रखूँ। ऐसा कर कर मन में भावनाएँ आने लग जाती है कि सारे मतलब ही हैं, किसी से बात करने से कोई फ़ायदा नहीं है, मैं किसी से मिलूँगा नहीं, किसी से बात करूँगा नहीं, हाँ मैं अपना फ़ोन स्विच ऑफ कर लूँगा। हम ना जाने क्या-क्या ख्याल शैतान दिमाग में डालता है। फिर तीसरा बात हमने ये देखा। उसका चौथी बात, क्योंकि ऐसा करने से अकेलापन कम नहीं होता बल्कि बढ़ता ही जाता है। चौथा बात यहाँ पर जब हम देखते हैं, पौलुस सोलहवीं आयत में बताता है, मेरे पहले प्रतिवाद के समय किसी ने भी मेरा साथ नहीं दिया, वरन सबने मुझे छोड़ दिया था। भला हो कि इसका उनको लेखा देना ना पड़े। पौलुस क्या बोलता है? किसी ने भी मेरा साथ नहीं दिया, सबने मुझे छोड़ दिया।
आप सोचो पौलुस के पीछे मुड़कर पूरे पौलुस की सेवकाई को देखो, कितना मेहनत किया इसने, रात दिन इधर भागते उधर भागते सेवकाई में कितनी कलीसियाएँ स्थापित करी, कितना प्रभु के लिए मार खाया, कितना दुख उठाया, कलीसिया के लिए क्या क्या नहीं किया, कितना प्रकाशनों को परमेश्वर के वचन के उसने खोल कर दिया। लेकिन पौलुस बोलता है, जब मुझे दूसरों की जरूरत थी, पौलुस बोलता है किसी ने भी मेरा साथ नहीं दिया, किसी ने भी मेरा साथ नहीं दिया, वरन सबने मुझे क्या कर दिया, छोड़ दिया। क्या आपने कभी ऐसा अनुभव किया है जब आपको दूसरों की मदद की जरूरत है, बहुत ही जरूरत है, और ऐसे समय में सब मतलबी बनकर अपने अपने रास्ते में जब चले जाते हैं, क्या आप वो अकेलापन महसूस करते हैं? पौलुस बोलता है मैं वो अनुभव कर रहा हूं तीमुथियुस कि कोई मेरा साथ देने को नहीं, सब अपने अपने रास्ते चले गए। आप सोचने वाली बात है। यही बात फिलिप, फिलिपी की पत्री में पौलुस बोलता है कि हर कोई अपने स्वार्थ के विषय में सोचता है। तो ये सब बातें पर क्यों हम वचन में ये बात को अध्ययन कर रहे हैं? हम कलीसिया में आते हैं, हम प्रार्थना में आते हैं, प्रार्थना भवन में आते हैं, हम संगति करते हैं। इसका ये अर्थ नहीं कि हम अपने जीवन में ऐसे अनुभवों का सामना नहीं करेंगे। अगर परमेश्वर का दास पौलुस ऐसे अनुभवों से गया, अगर हम परमेश्वर के वचन में प्रभु यीशु को देखें, प्रभु यीशु जितना अकेलापन का सामना किया शायद किसी ने नहीं किया। जब पिता ने भी मुंह मोड़ लिया, अंदर से वो रोना, हे पिता तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, वो कराहना। कहने का अर्थ क्या है? हम जिस प्रभु के पीछे चल रहे हैं, हमारे जीवन में भी ऐसे ऐसे प्रकार के अकेलापन आएंगे। और हमने इन सारी परिस्थितियों का, क्योंकि ये जो बात है, जब पौलुस बोलता है किसी ने मेरा साथ नहीं दिया, ये क्या चीज दिखाता है? तिरस्कार को दिखाता है। जब हम तिरस्कार का सामना करते हैं, है ना, बहुत ही भयानक पीड़ा है। चार बातें हमने देखी। जीवन में आने वाला परिवर्तन जो अकेलापन लेकर आता है, अलग होना प्रियजनों से, अपनों से, वो एक अकेलापन लेकर आता है। विरोध का सामना करना, तरह-तरह की बातों का सामना करना, वो अलग अकेलापन लेकर आता है। ऊपर से जब आपको हर कोई छोड़ के चला जाता है, आपको जब त्याग देते हैं, आपका तिरस्कार किया जाता है, तब जब आप अकेलापन जो महसूस करते हैं, मैं आपको बोलता हूं, ये जब हमारे जीवन में ऐसी बातें आए, मन में खट्टापन ना आने दे।
बल्कि इन परिस्थितियों का सामना करने के लिए अपने आप को तैयार करें। क्योंकि अगर हमने अपने आप को तैयार नहीं किया तो ऐसे अनुभवों के टाइम में हमारे अंदर कड़वाहट आ जाएगी। शैतान तरह-तरह की बातें हमारे दिमाग में डालेगा और हमारा प्रभु के साथ का संबंध भी खराब होगा, लोगों के साथ का संबंध भी खराब हो जाएगा। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हमने देखा अकेलापन कितना खतरनाक है, हमने देखा किन कारणों से अकेलापन आता है, और ये हर व्यक्ति के जीवन में किसी ना किसी मोड़ पर जरूर आता है। बस हमने क्या चीज, हमने परमेश्वर के वचन से अपने आप को इस परिस्थिति के लिए तैयार करना है। आने वाले समय में हम इस विषय के, पौलुस ने किस प्रकार इसका सामना किया, परमेश्वर का वचन हमें क्या शिक्षा देता है, हम उसके बारे में अगली क्लास में हम लोग अध्ययन करेंगे। आइए हम प्रार्थना कर कर समाप्त करते हैं। हमारे स्वर्गीय पिता प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद देते हैं। प्रभु, आपका वचन कुछ समय पिता हमें अध्ययन करने का आपने मौका दिया कि सचमुच अकेलापन कितना ही भयानक है, पीड़ादायक है। कितने लोग इस अकेलेपन के जंजीरों से जकड़े हुए हैं। बाहर तो कुछ नहीं बोलते, लेकिन वो अकेलापन उनको अंदर ही अंदर खा रहा है। प्रभु, कितने लोग हैं, आपसे विनती प्रार्थना करते हैं प्रभु, हर एक की आप सहायता करें। जो वचन हम सीख रहे हैं इसे समझने के लिए, इसे गंभीरता से लेने के लिए और आपके वचन के अनुसार हमारा जीवन होने के लिए प्रभु आप सहायता करें। धन्यवाद देते हैं आज की संगति के लिए। सरादर महिमा केवल हम आपको देते हैं। प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं, आमीन।